चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेस्चन नमबर 6 को सॉल्व करते हैं, देखें क्वेस्चन नमबर 6 में क्या कहा जा रहा है, क्वेस्चन नमबर 6 हमसे कह रहा है, 1.5 मीटर लंबा एक लड़का, 30 मीटर उंचे, एक भवन से कुछ दोरी पर खड़ा है, तो आप लोग जा रहा है, और यह जो भवन है, इसकी जो लंबाई है, वो कितना दिया है, 30 मीटर दे रहा है, नेक्स्ट क्या कहा रहा है, कहा रहा कि एक लड़का है, और यह जो लड़का है, इसकी जो लंबाई हो कितनी है, इस लड़के की लंबाई कितनी है, 1.5 मीटर का लड़का है, और एक तीस मीटर उचा भवन है, भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है, तो लड़का देखी भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है, और नेक्स देखी क्या काजरा, जब वह उचे भवन की ओर जाता है, अब उचा भवन तो यही है, जब लड़का इस भवन की ओर जाता है, या लड़के की आख से भवन के सिखर का उन्यन कोड बवन का सिखर और लड़के की आख देखिए लड़के की आख और भवन के सिखर का उन्यन कोड 30 डिगरी से 30 डिगरी से कितना हो जाता 60 डिगरी अब लड़का यहां से इस तरफ जाएगा देखिए यहां से लड़का इस कि यहां कहीं आ गया बद और क्या का जा रहा है सिक्सी डिग्री हो जाता है तो लड़का यहां से आया यहां से चला ですточार किया यहां पर पहुंचा कुछ दूर चला और उसके बाद क्या हो जारा उसका जो 59 कोड़े 30 क् vintage से 60 RP हो जारा है तक अम यहां से यहां से भी पो कितना कोडा हो जारा जो तो हमारी जो द्रिष्टी रेखा है इसके साथ जो मारा इसका ग्राउंड है इसके साथ जो कोड़ बनाती है वही कोड़ मारा क्या होता है उन्यन कोड़ होता है एक इतना है 30 डिग्री है एक इतना वजा रहा 60 डिग्री हो जा रहा है और जब कुछ दूर चल रहा है तभी ओर जा रहा है यहां से कुछ दूर लड़का चल करके आया है तो जो दूरी उसने तय करी है उसको मने माल लिया यक्स है और लड़का तता यह जो भवन है देखिए लड़कत तता भवन के जो बीच की दूरी है, इसको हम कितना माल ले रहे हैं, यह हमारी दूरी L है, नेक्स्ट आप लोग समझिए, यह हमारा जो ट्राइंगिल बन रहा देगे, हमारा संपोर्ट तिरभूज बन रहा है, इसको हम नाम दे देते हैं, यह हमारा A, B, C, और आप अंगल बन रहा, यहां पर बन रहा, यहां पर बन रहा, तो यह जो हमारी हाइट, यहां तक की हाइट कितनी हो जाएगी, इतनी हाइट कितनी हो जाएगी, यह वाली जो हमारी हाइट है, कितनी हो जाएगी, 1.5 घटा देंगे 30 में से, 30 में से 1.5 घटा देंगे, हमें जो A, B भी मिल जाएगा तो लोग देखे भी निकाल लेते हैं कि कितना हो जाएगा किया पूरा हमार थिर्टी मीटर है कि है वनौन इसको हřिसा इसको मल लिया हमारा जो ए वो है वह थर्टी 8.5 यह हमारा ए भी हो गया चलिए अब हम लोग इसको हल करते हैं तो माल लेते हैं माल लेते हैं जो लड़का है भवन से एल मीटर की दूरी पर खड़ा है माना लड़का भवन से एल मीटर की दूरी पर खड़ा है खड़ा है तथा देखे एक्स मीटर की दूरी ताय करके चथा एक्स मीटर की दूरी ताय करता है जब उसका यह जो उन्यन कोड थार्टी से सिक्स्टी डिग्री हो जाता है उन्यन कोड थार्टी डिग्री से हो जाता है लड़का यहां सा यहां ते एक्स दूरी गया तो उसका जो उन्यन कोड थार्टी से कितना हो जाता है शिक्स्टी हो जाता है हमें यही दूरी बताना है कि लड़का कितनी दूर चल करके गया है तो दूरी हमने कितना माल लिए एक्स माल लिया है हमने इसको नाम दिया ए बी सी और यहां पे जो पॉइंट है इसको नाम दिया क्या डी हमारा सी डी कितना है एक्स है तो चलिए हम लोग इसको हल करते हैं तो देखे तिरभूज ए बी सी में समकोर तिरभूज समकोर तिरभूज ए बी सी में तो समकोर तिरभूज ए बी सी में देखे आप लोग ए बी सी में हमें थीटा पता है थीटा के सामने की बुजा लंब और यहां पे देखे हमें यह जो बी सी यह पता है बी सी कितना एल है BC कितना L है तो हमें लंब और आधार का रेशियो पता है तो लंब और आधार का रेशियो मारा क्या होता है 10 थीटा होता है और थीटा कितना 30 डिग्री है 10 30 डिग्री is equal to हो जाएगा AB upon CB 10 30 डिग्री कितना होता है 1 upon under root 3 AB मारा कितना है देखिए यह भी मारा कितना है 28.5 और यह जो सी भी यह क्या हो जाएगा सी भी मारा एल है न तो लिख दीजिए पॉन में एल और यहां से लिखे मारा एल क्या हो जाएगा एल इस इकोल टू हो जाएगा 28.5 रूट 3 दर चलाएगा अंडर रूट 3 तुमारे पास एल आ गया चलिए इसको हम लोग क्या माल लेते हैं समिकार नंबर एक नेक्स्ट अपने लोग देखेंगे तिरबुज a b d में तो हम क्या हो जाएगा समकौन तिरबुज A, B, D में तो A, B, D में क्या है देखिए A इतना हमारा L है A इतना हमारा X है तो सबसे पहले देखिए मारा B, D कितना हो जाएगा पूरा L इतना X इतना हो जाएगा L माइनस X अब देखिए A, B, D में क्या है हमें लंब पता है और आधार लंब और आधार का ratio क्या होता है 10 theta यहां से क्या हो जाएगा और theta कितना 60 degree तो 1060 degree is equal to क्या हो जाएगा 28.5 upon L-x अब यहां पर देखिए 1060 degree मारा क्या होता है 1060 degree होता है under root 3 और यहां से क्या हो जाएगा 28.5 upon L-x कुछ इस तरीके से मारे पास हो गया चलिए हम लोग next देखते हैं इस L-x को इस तरब बेजिए क्या हो जाएगा L-x और root 3 हमारा यहां पर चलाएगा तो 28.5 upon under root 3 next अब जो समीकरण 1 है समीकरण 1 से L का मान हम लोग इस समीकरण 2 में रख देगे तो लिखिए समीकरण 1 से L का मान रखने पर तो L का मारा रख दीजी आप लोग देखी क्या हो जाएगा L कितना है 28.5 under root 3 तो लिखे 28.5 into under root 3 minus x is equal to 28.5 upon under root 3 हमारे पास एई ही आ गया हमने L का बैलू रखा चलिए अब इस minus x को इस तरफ भेजिए 28.5 under root 3 और इसको हम इस तरफ लेकर क्या आएगे plus x minus हो जाएगा यहाँ पर देखी क्या हो जाएगा 28.5 upon under root 3 और इस minus x को इदर बेज दीजिए क्या हो जाएगा plus x इसना आप लोग समझ गए होंगे चलिए अब लोग next इसको solve करते हैं देखे मारे इसके आगे क्या हो जाएगा x is equal to मारे पास क्या आ गया है x is equal to हो गया है 28.5 रूट 3 28.5 अंडर रूट 3 माइनस 28.5 अप और में क्या है अंडर रूट 3 चलिए देखे यहाँ से मारे क्या हो जाएगा यहाँ से मारे 28.5 कॉमन हो जा रहा है तो 28.5 आप कॉमन कर लीजिए और बचा क्या अंडर रूट 3 माइनस वन अप और अंडर रूट 3 यह मारे किसके बराबर है x के यहाँ से देखे क्या हो जाएगा 28.5 अंडर रूट 3 को इससे मल्टिप्लाई हर बराबर करिए इसको उसके बाद घटा लीजिए हर बराबर करिए हर बराबर करने के लिए इसके उपर निचे में लोग अंडर रूट 3 से मल्टिप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा अंडर रूट 3 इन्टू में अंडर रूट 3 हमारा क्या हो जाएगा 3 यहां पूझागा 3 माइनस 1 अपवान में अंडर रूट 3 और यहां से देखे क्या हो जाएगा 28.5 और 3 में से गया 2 बटे में अंडर रूट 3 तो next देखे क्या हो जाएगा तो चलिए student इसको हल करिए देखी क्या हो जागा इसको multiply करिए देखी क्या हो जागा दो पंचे दस के सुन हासिल एक दो वट सोलह एक सत्तरह के साथ हासिल एक और दो दूरी चार एक पाँच और एक अंकवाद दसमलों लगा दीजिए अपवन में अंडरूर्ट थ्री 57 बटे में अंडरूर्ट थ्री एई हो गया 57 बटे में अंडरूर्ट थ्री और आप लोग एक बात जानते होंगे 57 कम लोग कैसे लिख सकते हैं आप लोग बताइए 19 गुडे में 3 बटे में अंडरूर्ट थ्री और आपको पता होगा जो हमारा 3 है 3 कुम लोग कैसे लिख सकते हैं अंडरूट 3 इंटू में अंडरूट 3 अपॉन में अंडरूट 3 ये से कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास क्या जाएगा आप लोग बताएगे 19 अंडरूट 3 और क्या है मीटर MR है क्या देखे X है ना MR MR कै X है थोहारे पस X कितना आ गया X is equal to आ गया है 19 under root 3 أو आप लोग देखे हमें निकालना क्या था हमें लड़का यहां से यहां तक चल करके गया है हमें यही बता था लड़का कितनी दूर चल करके गया है हमने माना था कि लड़का X दूरी चल करके यहाँ पर पहुंचा है तो X is equal to मारा कितना आ गया है 19 under root 3 मीटर तो चलिए लिखिए अतहा वह लड़का भावन की ओर 19 root 3 मीटर चल कर गया है तो students हमें यही निकालना था और हमने इसको निकाल लिया तो चलिए guys आप लोग पढ़ते रहिए अगर आपनों को कोई भी doubt हो तो आप लोग comment box में comment करना वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करिएगा और चैनल पढ़ना हो तो चैनल को subscribe करिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे तो चलिए guys आप लोग पढ़ते रहिए Thank you